Example number eight, a cone of height 24 centimetre and radius of the base 6 centimetre is made of modelling clay. अब ये कहा गया है कि एक कोन है जिसकी हाइट है 24 सेंटीमीटर, जिसका बेस है उसका बेस दिया हुआ है कि बेस का जो रेडियस है वो है 6 सेंटीमीटर, जो कि एक क्ले से बना है। हमें पता है कि क्ले को इजीली किसी और शेप में भी चेंज करा जा सकता है, तो यही होता है। आगे क्वेश्चन में देख लेते हैं, ये लिखा हुआ है कि a child reshapes it in the form of a sphere, find the radius of the sphere. ये कहा गया है कि एक चाइल्ड ने उस कोन को अब स्फीयर में कन्वर्ट कर दिया, अब हमें उस स्फीयर का रेडियस बताना है। एक चीज़ हमने क्या सीखी थी कि वॉल्यूम हमेशा सेम रहेगी, अगर वॉल्यूम सेम है तो जो कोन की वॉल्यूम थी वही स्फीयर की वॉल्यूम होगी। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं that is volume of cone equal volume of sphere. लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये है कि कोन का रेडियस कुछ और था एंड स्फीयर का रेडियस कुछ और आ सकता है, लेकिन इस क्वेश्चन में वो सेम आएगा। हम देखेंगे अभी सॉल्व करके कि वो सेम कैसे आ जाएगा। लेकिन अगर किसी और शेप में चेंज किया होता तो डायमेंशंस बदल जाते, चेंज हो जाते। तो स्टार्ट करते हैं। कोन की जो वॉल्यूम होगी वो होगी one upon three pi r square h, which will be equal to one upon three pi R S cube. S यहाँ पर ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये रेडियस स्फेयर का है, तो हमने एक सिंबल बना लिया यहाँ पे ताकि हमें क्लियर हो जाए कि स्फेयर का रेडियस यहाँ पर आर एस है। तो हम अब वैल्यूज़ को पुट करेंगे तो इन्हें इक्वल टू के आमने सामने हम लिख देंगे, तो कुछ इस तरह से ये लिखा रहेगा, that is four upon three pi r S cube equal one upon three pi six multiplied by six multiplied by twenty four. यहाँ से पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा और अपॉन थ्री से अपॉन थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ पर। तो नेक्स्ट हमारे पास बचेगा four r cube equal six multiplied by six multiplied by twenty four. Next four को हम नीचे ले जाएंगे और इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा r cube equal three multiplied by three multiplied by twenty four. और जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपके पास आएगा आर क्यूब इक्वल 216। और हमें यहाँ पर आर क्यूब तो फाइंड करना नहीं है, हमें तो आर चाहिए क्योंकि रेडियस चाहिए, रेडियस का क्यूब नहीं चाहिए। तो हम 216 का क्यूब रूट कर लेंगे जो कि आएगा 6 सेंटीमीटर। तो हम देख सकते हैं स्फेयर का radius that is R S वो आ चुका है 6 सेंटीमीटर।
जो कि एक तरह से कोन के रेडियस के ही इक्वल था। बट हर केस में ऐसा नहीं होगा कि जो हम शेप चेंज करें उनके आपस में डायमेंशन सेम आ जाए। तो इस प्रोसेस को हमें फॉलो करना और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ हमें हर क्वेश्चन में ये ध्यान रखनी है कि वॉल्यूम चेंज नहीं हो रही है, चेंज हो रहा है तो वो सिर्फ डायमेंशंस चेंज हो रही हैं, शेप चेंज हो रहा है, इससे ज़्यादा यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं आ रहे।